दोस्तों, कल Modi साहब ने संसद में खड़े होकर बताया कि बीएसई पीएसयू इंडेक्स एक साल में डबल हो चुका है, छियानवे फीसदी मुनाफा आया है। और अगर इस साल की बात करें तो उसी बीएसई पीएसयू इंडेक्स ने बीस फीसदी का मुनाफा दिया हुआ है। तो दोस्तों, हम हमेशा से अपने विद्यार्थियों को पढ़ाया करते हैं कि हम लोग डर खरीदने वाले लोग हैं, लालच हम बेचते हैं। market में अनाप शनाप लालच का माहौल है, लोग चढ़ चढ़ के पीएसयू इंडेक्स, पीएसयू शेयर्स खरीद रहे हैं। तो दोस्तों, Modi साहब ने जो कहा है वो उन्होंने परिणाम बताया है, उन्होंने कोई घोषणा नहीं की है, कोई गारंटी नहीं दी है कि पीएसयू इंडेक्स जैसे चलता आया है वैसे ही चलता रहेगा। उदाहरण स्वरूप दोस्तों, अच्छे से याद होगा आपको, रेलवे स्टॉक्स में, इरेडा में, आईआरएफसी, आरवीएनएल सब में हमने कहा था कि भाई साहब बजट के पहले ही बेचकर हल्के हो जाओ। हमें गालियां पड़ी, आज ये वीडियो सुनकर भी लोग हमें गरियाएंगे, उसमें हमें कोई आपत्ति नहीं है, आप लोग स्वतंत्र हैं। किंतु मान्यवर ध्यान रखिए कि ये जो सेक्टर है वो ओवर वैल्यूड हो चला है। उदाहरण के लिए आप एनटीपीसी देख लीजिए, पावर ग्रिड देख लीजिए, अनाप शनाप चले हुए हैं, किंतु भगवान ना करे कोई दिक्कत आ जाए, प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन में परेशानी आएगी, तो इनकी जो प्रॉफिट रेवेन्यू ग्रोथ है वो कम होगी। परिणाम स्वरूप जनता बेचे ना बेचे, बड़ा आदमी बेचने आ सकता है, शेयर टूट सकते हैं, टूटे ना भी तो और बढ़ने में दिक्कत पेश आ सकती है। साथ में आप गौर फरमाइए, जो ऑयल मार्केटिंग कंपनियां आईओसी, बीपीसीएल, एचपीसीएल वगैरह हैं, उनके शेयर्स भी भयंकर चढ़े हुए हैं। कल को भगवान न अगर कच्चे तेल के दाम उछाल मार जाते हैं तो ऑयल मार्केटिंग कंपनियों की कमाई पर तत्काल तत्काल बट्टा लग जाएगा। भारत सरकार ने बजट में जो कैपिटल सपोर्ट दिया है उसका पूरा पॉजिटिव इंपैक्ट एक दिन में साफ हो सकता है। जो उछाल आई है अनाप शनाप, एक मिनट में नीचे धराशायी हो सकते हैं ये शेयर्स। तो, तो जबकि बड़े पैमाने पर नए निवेशक आ रहे हैं सरकारी स्टॉक्स खरीदने के लिए, Modi की गारंटी के चक्कर में हम लोगों ने होशो हवास रखना है। ऊपरी लेवल पर जो भी सरकारी स्टॉक्स अनाप शनाप चढ़े हुए हैं उनमें हमने अपने विद्यार्थियों को ऑलरेडी रिकमेंडेशन दी हुई है, भाई साहब बेचकर निकल लो। और रिकमेंडेशन देने का कोई कारण नहीं है मान्यवर, हमने पढ़ाया हुआ है कि हम लोग लालच बेचते हैं। तो जबकि market में लालच का माहौल है तो हमारे कहे बिना ही हमारे विद्यार्थी बेचना चालू कर देते हैं। यहाँ हमारा आग्रह यह है कि अगर market में कमजोरी के चलते आपको थोड़े दाम नीचे मिल जाएं एक दो महीने में, पाँच छह महीने में, तो फिर खरीदना है।
ऊपरी लेवल पर हम हल्के हो जाएंगे, कैश रिजर्व बिल्ड कर देंगे ताकि गिरावट पर हम अच्छा माल सस्ते दाम पर नीचे खरीद लें। चुनाव के बाद जो बड़ी उछाल आएगी उसको खेलने के लिए कैश रिजर्व बिल्ड करना बेहद जरूरी है। हमारे पोर्टफोलियो में भी आज की डेट में 20 से 30% कैश पड़ा हुआ है, जिसके लिए हम मौके तलाशते रहते हैं अच्छा माल सस्ते दाम में खरीदने के। तो दोस्तों, यदि आपको हमारी टिप, राय, रिकमेंडेशन चाहिए, फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस ट्रेडिंग हमारे साथ करनी है, हम आपको लाखों करोड़ों के प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट नहीं दिखाएंगे, कमा के दिखाएंगे आपको एक्चुअल ट्रेडिंग के जरिए। तो इसी वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन पर क्लिक करके अभी के अभी हमारे चैनल की प्रो इन्वेस्टर मेंबरशिप ले लीजिएगा श्रीमान।